आज की मलाकात की स्रंखला में हम आज आधार से संबंदित सर्विसिस और उसमें कुछ एक नए अपडेट्स जो आए हैं उसके चर्चा करेंगे तो जो भी यह भाई इस सेशन को देख रहे हैं सभी का स्वागत है कुछ एक चेंजेज हैं जो कि आधार सॉप्टर में हुए है पूरा करते हैं तो वह अधार संसोदन का काम पर कारें करते हैं तो उसी पर हम लोग चर्चा करेंगे कि कौन-कौन से बर्जन है जो अभी प्रजेंट टाइम में लाइव हैं इसके अलावा हम कैसे अपने UCL पे भी वी जो कि पिछले कुछ एक समय से दो-तीन महा से हमारी कुछ एक सर्विसेस हैं जो कि आधार सॉट्टर के मात्यम से हम लोग UCL से करते थे इत्यादी को बाड़ कर दिया गया है अब वो हम नहीं कर पा रहे हैं उसके बाज़ूद हम अपने UCL के मात्यम से कैसे जादा से जादा ट्रांजिक्शन कर सकते हैं उसके बात करेंगे और उसके अधाद जिससे कि भार्ट करते हैं जिसमें की बेशिक बर्जन जो था 166 जिससे जो अपडेट होकर 167 168 166 171, 172 या कुछ भी है निवाई हमारे 173 या 179 पर जो काम कर रहे थे तो वो अब काम नहीं कर पा रहे होंगे हो सकता है हमकी मसीन अब सिंक नहीं हो पा रही है तो उनसे सभी से रुकेश्ट है कि वो इस अपनी जानकारी को अपडेट कर लें कि अब आप 176 से अब जितने भी आधार वर्जन है 176, 178 या 178 जो है उस पर ही काम कर पाएंगे और पिछले कुछ समय से आपको पताईए अब हम आधार UCL सॉप्टर के माध्यम से केवल मोबाइल नंबर, इमेल आडी, एटरस अपडेट और साथ में डॉकुमेंट अबलोड पर काम कर सकते हैं हम किसी भी तरह से नेम करेक्शन, DOB करेक्शन, पायमेट्रिक इस तरह की जो संसुत है वो हम नहीं कर सकते हैं तो सभी BLE भाई उसे अन्रोध है कि वो अपना आधार सॉप्टर चेक कर लें कि वो किस बर्जन पर काम कर रहे हैं कि ऐसा रहे हो वो पराने बर्जन पर काम कर रहे हो और तो मसीन सिंक नहीं होने का कारण यह हो सकता है कि आप पराने बर्जन पर काम कर रहे हैं तो आप हम से समपर करके आप अपका प्राना बर्जन पर आपडेट करा लिजेए इसके अलावा अगर आपका बर्जन आटो अप्डेट नहीं हो रहा है चुकि आधार का जो सॉफ्ट्यर है वो आधार OTA क्लाइन जो सर्विस में जाकर आप चेक करते हैं तो आधार OTA सर्विस मिलती है अगर उसको आप स्टॉप करके स्टार्ट करते हैं इस वीच अगर आप इंटर्नेट की चनेक्टिविटी अच्छी है इंटर्नेट की स्पीड अच्छी आ रहे है तो आपका स्टार OTA अप्डेट जन्ली हो जाता है इंकेस नहीं हो पाण रहा है तो मैनूल अप्डेट करने के लिए ही मैं आपको बदार रहा था कि आप अपने चिला पर बंदर या फिर यूएडी में हम इस्टेट टीम मतलब हम लोगों से संपर करके इसको अपडेट करा लीजिए पुराणे बर्जन पर आप काम नहीं कर पाएंगे इससे कि आपका नैसेसरी चारह दिन कर काम बादित ना हो जैसा कि मैं बता रहा था आपको की यूचियल पे चुकि अब सर्विसिस हमारे पास पर बहुत ही लिम्टेट रह गहीं है अब यह हमारे लिए बड़ा चैलेंजिंग टास्क हो गया है चुकि हमारे पास पहले सी बाइमेट्रिक अप्डेट नहीं था पोटो अप्डेट भी नहीं कर पाते थे और इस बीच अभी अप्रेल से हमसे नेम या डियोवी करेक्शन की सर्विसिस भी जो है वो बंद कर द लिए सिंपल सा तरीका है हम लोग हमेशा से बोलते हैं कि अपने सेंटर पे अभी वी जो आपकी सर्विसिस हैं चुकि हमारे जो भी सी सेंटर से आप केवल आधार यूशियल पर काम नहीं कर रहे हैं आपको पहले बैंकिंग सर्विसिस मिली हैं इसके लाव आप सी सी की यां या योजना है इसमें आप के बिएिसिस मिला हुआ है कि सर्विसिस हैं ऐसी कुछ उनके आधार में मोबाइल लंबर लिंक नहीं है, उनको सिज्डेस करिए कि मोबाइल लंबर लिंक कराएं, इसके अलाबा जो डॉकुमेंट अप्लोड की एससाइज चल लएगे, ट्राइब चल लएगे, जो यो एडिया ने इतने सर्कुलर जारी किया हुआ है कि तस साल से प खिल लैबल है, उनस सर्विसस का डिस्पलेश जरूर लगा हुआ हो, कि आप कौन-कौन सी सर्विसस डिलीवर कर रहे हैं, और उनस सर्विसस के साथ में अंगेश्ट उसका जो उसका यूजर चार्जर्ज हैं, वो भी डिस्पले करके रखें, आप अपने सेंटर चुकी कुछ एक numbers दिये हैं कि इतने numbers ही हमको करने हैं इतने ही centers को हम usual services दे सकते हैं तो कुछ एक selected VLs को ही ये service मिली हुई है अगर बात करें कि एक usual VLs तो लगबग 8-10 गाओं को एक यूज़ल VLs service देता है तो आप इस तरह से अपने प्रेंडिंग या अपने सेंटर का एडवर्टाइजमेंट रखें कि आपके सेंटर का जो प्रचाब इसारा एटलीस आपके सराउंडिंग आर्टस बाउ जो बिलेजेज हैं बहां पता हो कि बहां एक यूजिजियल सेंटर है जहां पर जाकर वो अपना मोगाइल नंबर लिं सब्सक्राइज है आपकी अपनी साथ में अब आरफ देना या सिकायत है साथ में यूजिजिय करके रखें इसेंटर सबस्क्राइज साम को इडियांड है जो कुछ इस तरह के डेली Worker होते है जो कि द्हाडी मजदूर होते है या उस तरह की जो Worker है. सुबहां Late nights में काम कराना पसंद करते हैं दिन में उस जॉप कर रहे हैं या फिर मजदूरी कर रहे हैं और साम को घर पे आते हैं करते हैं कि कुछ काम हमारा है तोवो पूरा दिन चुटी करके काम कराएं तो साम को भी काम कराना पूसंद करते हैं तो आब बो सेखे तो अपना सेंटर के तुट नहीं काम कर सकते हैं तो 7 डेज अपना सेंटर ओपन करके रखें और सोगा और 8- vousद नहीं फोलते हैं गोचिल कोटे हैं पर अच्छे होते हैं जो लोग है उनका withdrawal इसकल का फिजुक्त विश्वाज रहता है कि हाँ वहां कराने चाते हैं तो सेंटर बंद नहीं मिलता है उनका काम आसानी से हो जाता है इस समय समय पर आप अपने लेवल से लोकल नीश पेपर्स हैं या लोकल अथोर्टीज होते हैं उनका इनको इंपूट करते हुए अपने सेंटर की परशाब परशार के लिए वह ले सकते हैं जो रही डिटन्ट आपके काम कराने कर वह अगर सैंब आफिरल के काम कर राए है तो और को जाकत आपके यहाँ तो आपकी क्राइब तो तो रही डेट के साथ में बैभार अच्छा रखे, क्योंकि mouth publicity के दुआरा काफी अच्छा जो है, अगर marketing का पार्ट देखे, तो mouth publicity बहुत जादा बड़ा रोल प्ले करता है, एक बूसरे को लोग बताते हैं, अगर वो पॉश्टिविटी के साथ में आपका जो आपके जो काम से अच्छे से करके दिया, अच्छे से बड़ताओ किया उनके साथ में तो फिर बहां जाकर लोग को भी, दूसरे लोग को भी अच्छे से बढ़ाएंगे और आपके यहाँपे लोग जो है, आपके आपके आ ताम कराने या रहे हैं, जैसे कि मैने आपको बोला कि len के दोभ डॉकुमेंट अप्लोड कराने की जरूरत है आडर में ID Address Proof POI और POA तो वहां पर अपने सेंटर पर डॉकुमेंट अप्लोड के संबंद में जो पोश्टर वैनर आपके बीच में हम लोगों ने शेर किये हैं वो लगा कर रखें जिससे कि लोग अगर वो वैनर पोश्टर द को खॉलो करना आपका हमारा एजेर रजिस्टार एजनसी भूल करतब दे हैं कि हम जो भी यू आडिया की गाइटन है चाहिए वो डॉकुमेंटेशन को लेके हो जो डॉकुमेंट बताए गए हैं एस पर डॉकुमेंट वैलिट जो डॉकुमेंट की लिष्ट है जो डॉकु काम नहीं हो रहा है अगर को कहता है आपको करता है कि नहीं मेरा इसी डॉकुमेंट से कर दो और आपको लग रहा है कि वो डॉकुमेंट जो डॉकुमेंट की लिष्ट है और उसमें लाई लहीं करता है उसमें लिष्ट में नहीं आ रहा है तो फिर आपको डॉकुमेंट एस सब्सक्राइब नहीं करना है कि अगर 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 चार्जिंग करेंगे तो फिर उस पे इमेडियेट सस्पेंसर और साथ में ऑबर चार्जिंग की पैनल्टी भी एक हैवी पैनल्टी है 50 जार रुपए पैनल्टी लगती है और उसमें 0% टॉल लेंस है यूइडियाई और आपसे अंड्रोध करते हैं इसमें सपोर्ड करेए कंट्रोवर्शी ना करें कि दूसरा रई proud या ॆदूसरा सेंटर को चला रहा है जो ऐसे पर करता है हम सब काम करोह हैं और काम करने वाले सब एक ही हैं, तो प्लीज सभी से अंडोध है, कि user charges जो बताए गए हैं, हमारे usual के मात्यर्ण से के वल correction का क्वह होता है, आधार update करते हैं हम लोग, चाहे mobile number लिंक करते हैं, या फिर mobile number update करते हैं, address update करते हैं या document upload करते हैं, सभी services का मात 50 रुपए निधार सुन्ख है, तो 50 रुपए ही रेइडेंट से charge करें, कुछ एक cases में देखा गया है, कभी भी कोई overcharging की complain आती है, तो फिर हम बचाओ करते हैं कि हमने उसका print भी करके दिया था, या फिर उसका हम help की को या document बनाने में या बनवाने में, तो प्लीज रेइडेंट को अच्छे से बता कर समझा कर इस कारे को करें, और register maintain जरूर करें, चुकि कभी भी अगर कोई भी complain आती है, तो उसका verification करने के लिए, आपके पास में, आपने जो register maintain किया हुआ है, और साथ में आपके center पे CCTV camera इत्यादी लगे हो, आपके center पे रिट्लिश लगी होई हो, आपके center पे बाहर भी जो help line number, UIDI के है, वो सभी display होए और रखे होंगे, तो फिर cross verification ही जब किया जाएगा, तो रेइडेंट से पूछने के लिए, आपने जो register maintain किया है, रेइडेंट में, जो mobile number है, होते हैं, register में mention रहते हैं, आपर incorrect detail बिल्कुल भी mention ना करें, आपर register को proper तरीके से maintain करके रखें, और register में, जो जिस कारे को आपने किया है, उस कारे को mention करें, और register को अच्छे से बताएं, हो सकें, चुकि आप, हमारे जितने भी CC center है, सभी पे और भी services आप लोग deliver कर रहे हो जैसे कि मैं बताया कि आप हो सकता है, वहाँ पर आए जाती निवास का भी काम कर रहे हैं, आप अबर से template में भी help कर रहे हैं, तो उस control को अलग कर दें, आप आधार का काम, जहांपे जिस area में अपने center पे कर रहे हैं, उसको separate partition कर लीजे, portion कर लीजे, जिससे की resident को यह अच् सुल्टे 50 को वही दिया है, मैंने, कभी भी कोई अंजान व्यक्ति है, उसको अपना system remote पर ना दे, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि अभी software में changes होए हैं, तो software changes के लिए एक process flow है, जो कि मैंने आपको share भी किया हुआ है, गुरूप के मात्यां से आपको mail पे भी share किया ह तो please ना करें, अगर आप खुद से नहीं कर पाते हैं, तो आपकी जिले में हमारे CSC की जिला प्रवंदग हैं, जिस CSC की district team है, उससे संपर करिए, या हम लोगों को mail पे सुचित करिए, हमसे mail पे या फिर workshop या फिर call के मात्यां से संपर करने के प्रयास करिए, please किसी भी अन प्रयास ना रहें, या किसी भी गलत तरीके से या कुछी दूसरे प्लेटफर्म को आप यूज करने का प्रयास ना रहें, आप address update, mobile number, email update और document upload ही कर सकते हैं, इसके लावा और किसी service को करने के लिए, ना आप किसी भी resident को commitment करिए, ना आप उससे बोलिए कि मैं आपका ये काम करा दूँगा, चुकि आपके यहाँ पे name correction, DOB correction, ये सभी services अब तक होती आती थी, resident आपके यहाँ काम कराने आते होंगे तो प्लीज अब हमारे पास वो services नहीं है, तो आप से अंडोध है कि अब resident को आप प्लीज इस चीज को बोलके misguide ना करें, उसको सही guidance दे कि अब हमारे याप यही services होती है, आप mobile number update हमारे यहाँ करा सकते हैं, address update करा सकते हैं, या document upload कराना है, तो आप वो करा सकते हैं, हम name और DOP अब नहीं कर सकते हैं, तो प्लीज इसके लिए commitment किसी भी resident को ना करें, उसको आप, अगर आपको पता भी यह है कि कहीं और दूसरी बैंक कोश्टों पे से आप किसी और दूसरे machine पे होता है, तो रही टेंट को बताईए, उसको लेकर यह नहीं को लिए कि हमारे नाम लेकर बहाँ जाईए और हम करा देंगे, हमने बेजा ऐसा कुछ नहीं, रही टेंट अवियर होते हैं इसके बारे में कि काम कहां पे आधार का हो रहा है, तो वो स्यूम जाकर अपना काम बहां पे कराएंगे, उसके लिए आप खुद से अपना commitment ना करें और ना उसके लिए कोई भी charges अपने यहां पे लें, आप जो services दे रहे हैं, mobile number अपडेट कर रहे हैं, address कर रहे हैं, या document upload कर रहे हैं, तो प्लीज वही करें और अच्छे से resident को बताएं इसके बारे में, जो address update में, जो mobile number या email update में कोई document use होता नहीं है, जो document upload है, या आपके पास में address update है, तो address address update के लिए जो relevant document लिये जाते हैं, आप address update के लिए जो document ले रहे हैं, उसको अच्छे से check कर लें, उसमें proper detail resident की है, sign stamp या फिर उस पे sign stamp, अगर standard format लेके आया है, तो sign stamp जो है, वो बताया है, आपको तरीका किस तरह से check करना है, वो proper दिया हुआ है, उसमें किसे भी तरह की tempering या whitener या cutting नहीं होनी चाहिए, कोई भी कोशिस करिए कि staple इत्यादी किया हुआ फोटो डाओ, पेस्ट किया हुआ फोटो होना चाहिए, जब आप, चुकि कई बार जब आप पे staple किया हुआ फोटो, उस पे stamp लगाते हैं, या scanning करते हैं, तो proper scanning में या stamp वो नहीं आती है, त पेस्टिंग किया हुए फोटो जो standard format है, तो पोसिस करिए कि बहाँ पे पेस्ट किया हुआ फोटो और फिर उसके बाद वे इस पे stamp लगी हुए हो, तो ये कुछ एक guideline से जिनको आपको ध्यान देना है, किसी भी तरह की frontline activity, कोई भी गलत तरीके से कोई भी आधार अपडेट करने के लिए आपको insist करता है, बताता है, कोई भी आपको दूसरा platform के लिए बता रहा है, तो तुरंद हमारे district managers या हमारे को सुचित करिए, ना कि उसमें आप हुए अपना participant करेंगे और उसको आप खायदा उठाने की कोसिस करने की कोसित बिल्कुल भी ना करें, इसके अला से आधार में उपके करने हैं, जो कि 2013 से पहले आभी संख्या में आधार कार्ट बने हुए हैं, उनको दुबारा से अपना POI और POI अपने document अपडेट कराने हैं, इसके अलावा अगर हम बात करें, present time में, और पिछले 15-20 दिन से लगभर एक महीने से हम लोग देख भी रहे तो इनको दुबारा से refund लेने के लिए government की तरफ से portal life किया गया है कि उसको पंजी कराकर और उसको रिफंड अपना वापस ले सकते हैं, इसके लिए हमारे CSC Center के माध्यम से CSC VLE भाई, आप लोग कर रहे हैं registration और उसके लिए भी आपको मेंदारे सुल 20 रुपर लेने के लि और अभी भी जैसे कि आप बोलतेते हैं कि सर्फ मोबाइल नंबर लिंक कराने बहुत कम लोग आते हैं, लेकिन आपने देखा कि अभी जब यह scheme आई हुई है, इसके लिए registration portal link ओपन किया गया है, उस पिछले कुछ एक समय से काभी users, जो कि Sahara के users थे, उनको मोबाइल नंब नंबर उनका आधार में link होना चाहिए और वो भी ऐसा मोबाइल नंबर हो जो की working में है active है, तो आप ने देखा कि अब फिर से दुबारा से foot call और कुछ एक डिस्टिक्स में अगर मैं बात कूँ भी इसपेसली इदर UP East के हमारे कुछ एक जिले हैं, गोरगपुर हैं, सिद हमेशा से आप से इसी दिए बोलते हैं कि अभी भी जैसे कि UIDI ने हमको कुछे काकड़े बताए हैं कि 25 से 30% रही टेंट, अगर 130 करोर आधार कार्ट की बात करें कि 130 करोर आधार कार्ट धारक है, 130 करोर लोग का आधार कार्ट जारी हो गया है, उसमें से 25 से 30% लोग अभी इसे हैं, जिनके आधार में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, लेकिन एक टेंडेंसी है, हुमन टेंडेंसी है कि लोगों को जब तक जबूत मैसुस नहीं होती तो लोग नहीं कराते हैं, तो हो सकता है, ये भी कुछ ऐसे यूजर्स थे या रही डेंट थे जिनको अभी जब उतनी बड़ी, लेकिन अब क्योंकि साहरा में उनका इंडेस्मेंट था, उनको लेना है, तो उनको जब पढ़ रही है, तो आगे निकल के आ रहे हैं, तो आप से हम लोग यहीं बोलते हैं, कि आप रही डेंट को प्लीज, क्योंकि CSC एक ऐसा प्लेटपॉम है, CSC एक ऐसा अपने आप में मॉल है, जो कि आप इतनी सर्विसिस दे रहे हैं, तो उस सर्विसिस एक छत्री के नीचे, एक छात्य के नीचे जो अम्ब्रेला के नीचे आप सर्विसिस दे रहे हैं, अपने आप में मॉल है, उस सर्विसिस को डिलीवर करने के लिए, तो आप अपने तो पिलीज ये तीन चार सर्विसेस जो आपके हाथ में एक यूनिक सर्विसेस हैं जिसको और लोग नहीं कर पाते हैं तो आप उनको बोल्ड आप वैनर कोश्टर को बड़ा सा बना कर लगिए कि अगर आपके आधार में मुवाइल नमबर लेक नहीं है और वबिस में यो सरकारी किसी भी तरह की कोई योजना है या फिर गैर सरकारी भी योजना है इस तरह की जो भी जैसे आपने देखा भी सारा रिखंड के लिए ही लोग को मुवाइल नमबर बेंटेटरी है अपडेट कराना पड़ता है तो आप लगा कर रखें जिससे कि लोग को अन्नेसेसरी भीड में या उस लाइन में कतार में लगना ना पड़े जैसे कि आपको बार-बार बोला जा रहा है कि आधार में जो आउं-खाउं कत होती है ठीक है तो हमसे अभी उम्मीद रहती है तो हम अवेर्नेस में भी अपना इंवल्मेंट रखें कि लोग को अवेर करने के लिए भी हमारा एक पंट्रोंडिशन निकल के आए कि हमने लोग को अवेर किया उसके बाद ये नंबर्स हम कनवर्ड कर पा रहे हैं यह ऐसा मैसुस नाओ कि लोगों को जनुगत हुई तो लोग चले कर आए और उन्हेंने अपना काम कर आया तो हमने नंबर्स करके दे दिए हमें लोग को प्री अवेर करके रखना है उनको जिससे कि उन्हें अन्नेसरी जैसे अभी अभी देख रहे हैं दो ती दिन और सर्वर चुँए को काम करना बंद करता है यह सर्वर करता है तो लोग को आप थोड़ा सा अभेर करिए जैसे कि अभी सहारा में जरूत पड़ी कितने लोग उन्हें मुझाल लंबर नहीं लिंक करा आए उनको तो सभी लोग अपना जो भी आपके लोग सेंटर पे काम कर हैं हो सकता है कभी अभी जैसे बन फैमिली बन आइडी आपको अल्रेडी बताया है मैंने पिछले भी लाइफ सेसेंस में बताया था और आप लोग अभी इसके लिए भी रिश्ट्रेशन कर रहे होंगे मारे भी जो की बोर रिश्ट्रेशन भी इडिस्टिक पोर्टल के महोदे के दुआरा बार-बार समिख्षा बेड़क की जा रहे हैं कि उसमें कितना प्रिकती जिले बार चल लही है बंफैमिली बन आइडी में भी मोबाइल नंबर लोगों के या रही जिटके आधार में लिंक होना जरूरी है जिलोगों के मोबाइल में अगर आधार नं न या यूपी गवर्मेंट ने जो है वो लॉंच की है तो यूपी के जितने भी आधारधार है या रासन कार्ड होल्डर है उन्हीं को वेनिफिट मिल फाएगा तो लोग के अडरस भी अपडेट होना चलूरी है अगर इन केस किसी का अधार कार्ड मुंबई का है और वो हो सकता है कि मुझे पनफैमिली पनाधी के तरिक्रस में रेजिस्ट्रेश्ट हो जाये या उस स्कीम में मेरा रेजिस्ट्रेश्ट वो नहीं करा भाएंगे जब तक कि वो अपना आधार में एडरस यूपी का नहीं करा सो इसी दिये बात हो रही है कि लोगों के जो demographic detail है, उनके address है, आधार में वो updated रहने चाहिए, जहां वो रह रहे हैं, जहां वो तीन साल से रह रहे हैं और उसके बाब जूर्द वो अपना आधार update नहीं करा रहे हैं, address तो उसके पीशे क्या region है, हो सकता है उन्हें जरूरत नही ही पड़ी है, लेकिन जरूरी नहीं है कि जब जरूरत पड़े तभी उसकाम को क्याराया जाए, समय रहते हैं, काम करा लेने से, जो unnecessary भीड या फिर जो लाइन में लगने वाला जो एक situation क्रिए हो जाती है, तो उससे हम लोग बचे रहते हैं, आप अवेर करें अपने आसप ही नहीं करा गया, voluntary है, लेकिन बोला जा रहा है बार-बार कि अगर इन केस, जो government की schemes है, जिसमें की अगर गाउं की बात करें तो सबसे पहले आता है रासन, रासन कार्ड होल्डर है, उनको रासन मिलता है, वो भी अब आजकल आधार बेश्ट है, आधार से लिंक कर दिए ग सब लिंग है आधार से ही, इसके लाब और भी चिती भी services, जो भी सरकारी यूजनाएं हैं, लब एक हजार से ज़्यादा सरकारी यूजनाएं ऐसी हैं, जिसमे की आधार यूज डारेट या इंडारेट वे में होता है, तो आप लोग को अवेर करिए कि अपने आधार में सम सब्सक्राइब हैं, जिसमें की अपडेटेट वेके मोबाइल लंबर, वेके ID, एड़ने चाहिए, और एक्जाम्पल जो आपने अभी देखा है, आपको सहारा था, इस सहारा में बहुत बड़ी संख्या में लोग निकल के आ रहे हैं, आधार धारक ऐसे निकल के आ रहे हैं जिन्होंने मोबाइल लंबर आस्ते लिंक की नहीं कराए दिये, और वो अपनी सर्विस का वेकेट तक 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 नहीं ले पा रहे हैं, रेइस्टेशन नहीं कर पा रहे हैं, जब तो उनका मोबाइल लंबर लिंक नहीं है, प्लीज सभी आप BLE भाईों से अन्रोड है, इस प अपना लोगों को अभर करके अपने ट्रांजेक्शन आसानी से बढ़ा सकते हैं, अभी ही कोई इतना वो आप अपने आपको जो है, डेमिलाइस ना करें कि अरे, अब हमारे से ये सर्विस इस चले गई हमारे पास कुछ नहीं बचा, क्योंकि कुछ रुपकेश्ट हमारे प आपके बाद भेंग बीसी है, आप और भी सर्विस इस दे रहे हैं, यह कि अडिशनल सर्विस है, जो कि आपके सेंटर पे फुट्पॉल को इनहेंस करती है, ऐसा नहीं है कि खतम होने से ये यूशियल की सर्विस कम हो जाने से आप यहां लोग आना बंद हो गए, बंद नह करने के लिए आपको इनहेंस करती है, यह आप डिपेंडेंट सर्विस नहीं है कि आप जो यूशियल पे अगर यह चीज़ बंद हो गए, तो आप बंद कर देंगे, CAC सरेंडर कर देंगे, ऐसा नहीं करना है, इसके लाबा एक दुबारा से मैं आप सभी वीली भाई या आ करने वाले हमारे ओपेटर से हैं को ध्यान दें, कि UIDI के द्वारा जो सामने आपको स्कीन पर टाइम लाइन दी जा रही है, बियॉंड इस टाइम लाइन आपको दोबारा से अपना आधार सर्टिप्रिक्रिशन जो NACIT या पर CP से आपने एक्जाम दिया था, उसको दोबा किया है, हमने ग्रुप्स में भी बताया है, तो पिलीज सभी से रुकेष्ट है कि आपका जो आप इसले पर काम कर रहे हैं, वो बारत ना हो, आप जिस स्लैब में आ रहे हैं, आपका जो सर्टिप्रिकेट जब आपने पहले कभी पास किया था, उसको देख लीजिए और उस तुबारा उसको पास करना होगा, ठीक है, अभी प्रिजेंट 10 में जैसे अभी अगस्त चलना है, तो अगस्त वाले स्लैब में बात करें कि एक जनवरी से 31 जनवरी हो गया, उसके बाद नौवंबर और अगस्त, अगस्त 2023 तक उन सभी ऑपरेटर्स को एक्जाम करना जरूर जिनके आधार सर्टिफिकेट जो पहले पास किये थे 31 दिसमबर 2013, 2013 से पहले जितने भी ऑपरेटर्स हैं, अगर वो अभी तक एक्जाम नहीं किये हैं, प्लीज एक्जाम कर लीजिए, ऐसे ही 2016 तक कि जितने भी सर्टिफाइड हमारे ऑपरेटर्स हैं को नौवंबर तक कर प्लेएं और इसको पास करने के लिए उफ्राइजिशन लेटर की जगत पढ़ रही है, तो वो उफ्राइजिशन लेटर आप लोग हमारे जो डिस्टिप मैनेजर से चिला प्रबंद देगें, उसे प्राप्त करेंगे, और उस उफ्राइजिशन लेटर को अप्लोड हैं कि जो भी हेल्प्लाइन नम्बर है, यूज डिस्पले करके रखें, मेल एडिस डिस्पले करके रखें, और लोगों को एट लीस्ट कम से कम यह जरूर बता कर रखें कि 1947, जो कि हम लोग जो हैं, जैसे की CSE रइइस्टार है, आप एंडॉल्मेंट रइस्टेशन करने क कि लिए अणीवी इसला मात रहे है, आप कोई भी रेइडेंट आता है, आप उसके जो बैलिट डॉकुमेंट है, उसको चेक करते हैं, और बैलिट जो भी लेके आया, उसके बिहाब पे उसका एंडॉल्मेंट करते हैं, रइस्टेशन करते हैं, हम किसी का आधार जन्यट हो आपने जो इसके डॉकुमेंट से उसको अच्छे से चेक किया और डॉकुमेंट को चेक करने के बैरिफिकेशन के बाद आपने एसपर गैडलाइन उसका एंडॉल्मेंट करते हुए उसको एंडॉल्मेंट सिलिप दे दी उसके जो ईजर चार्ज थे नाइदार सिलिक थे 50 इस पे वो अपना ट्राइ करते रहें इसके लावा help at the rate uidi.gov.in mail id है इस mail id पर भी mail करके वो अपना कोई भी query या कोई question है उनका in case आधार reject हो जाता है या कोई और भी वजह से उनका आधार delay हो रहा है process नहीं हो रहा है जनरेट नहीं हो रहा है उपन 947 या help at the rate uidi.gov.in mail id पर mail कर सकते हैं पिछले कुछ एक समय से पिछले एक किड़ महीने से एक problem भी आ रही है कुछ एक packet जो है process में नहीं जा रहे है या कुछ packet process होने में समय लग रहा है तो आप से भी सभी PLE भाई उस अन्रोध है कि आप resident से खुड़ा सा patience के साथ में उसको पेज आए अननेसेसरी उससे जगले नहीं अगर कोई भी packet आपका hold में है या process में नहीं जा रहा है या फिर आपको process नहीं दिखाई दे रहा है वापे तो प्लीज उसका EID नमबर डालकर कई बार ऐसा होता है कि आपके software में उसका जो status है कुछ और दिखा रहा होता है लेकिन actual में back end से वो packet जो है process हो गए होते हैं तो प्लीज की जो आधार चेक status वाली जो website है उस पर EID नमबर डालके check करें अगर उस पर भी आधार status चेक नहीं हो पा रहा है तो आप रहीटेंट को बताएं कि help at the rate uidi.gov.in पे रहीटेंट खुड से भी mail कर सकते हैं क्वेरी कर सकते हैं आप help भी कर सकते हैं इस mail ID पर भेज़कर EID आप चेक status करवा सकते हैं उसमें क्योंकि कुछ packet ऐसे होते हैं जो back end से थोड़ा delay या काभी समय बाद प्रोसेस होते हैं तो उसकी जानकारी आपको mail ID या पनी उस call करने पर उस phone number के मात्यम से प्राप्थ हो जाएगी आप right end को misget ना करें और unnecessary उससे जगडे ने उसे प्यार से बताएं कि हमने आपका जो भी mobile number link करना था या address update करना था आप जो चीज लेकर आये थे वो उसको देखते हुए environment कर दिया है यह status है यह ID नमबर है आप इस पर अपना status पता कर सकते हैं तो आज की मुलागात in this session में दो-3 बाते main हम लोगोंने डिस 180 है 180 पर काम कर रहे हैं 176 से नीचे बिलो जितने भी आधार बर्जन है वो सभी बंद कर दिये गए हैं अगर मसीन आपकी सिंग नहीं हो रही है तो चेक करें आधार बर्जन और उसको अपडेट करें आपडेट कराने के लिए हमसे संपर्क करें इसके अलावा आप लिधार पर समय देना है डेली अपना सेंटर बोलना है सुबह आठ विजे आप सेंटर पर काम कर सकते हैं तो सुरू पर यह पूरा समय दीजिए अन्नेसेसरी अपना सेंटर बंद मत रखिए आपके यहां पर एटोमेंटिक फूटकॉल बना रहेगा इसके अलावा तीसरा कोईट मे के द्वारा वही आप रही इंडेंट से बीजिए तो आज की मुलाकास सेशन में वही भाई इस सेशन को देख रहे थे सभी बीली भाईयों का आज की मुलाकास सेशन को देखने के लिए दन्दबाद आप इस सेशन को हमारे CSE Facebook उप्तर प्रदेश लाइब जो पेज है CSE Facebook उस पर बाद में भी देख सकते हैं उसको समझ सकते हैं इनके सबर कुई भी यली भाई आज की मुलाकास सेशन में एडर नहीं हो पाए थे तो आप उस पर भी बाद में ये रिकॉर्डेट रहता है Facebook लाइब सेशन आप उस पर अपना इस लाइब सेशन को दुवारा से झाल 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 झाल